Babies world makes learning easy. आज हम पढ़ेंगे बंदर और मगरमच्छ की कहानी। So let's start. बहुत समय पहले की बात है, कहीं दूर किसी नदी के किनारे एक जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। उस पेड़ पर बहुत ही मीठे मीठे जामुन लगते थे। बंदर उन जामुन को खाता था, वह बहुत ही स्वादिष्ट थे। बंदर जामुन को खाता और पास के नदी में फेंक फेंक भी दिया करता था। एक दिन की बात है, एक मगरमच्छ बहुत ही भूखा था। वह पूरे दिन नदी में कुछ खाने की तलाश कर रहा था, पर उसे खाने को कुछ नहीं मिला। तभी वह एक पेड़ के पास पहुंचा। वह पेड़ वही था जिस पर बंदर रहता था। नदी में पहले से कुछ जामुन बंदर के द्वारा फेंके हुए थे। उसे मगरमच्छ ने खाया तो उसे वह बहुत स्वादिष्ट लगे। तभी बंदर ने मगरमच्छ से पूछा।
यहाँ किस लिए आए हो?
मगरमच्छ ने कहा,
उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी है और पूरे दिन नदी में घूमने घूमने के बाद भी उसे खाने को कुछ नहीं मिला।
बंदर ने कहा,
लो ये मीठे मीठे जामुन खा लो।
यह कहकर बंदर ने मगरमच्छ को जामुन दिए। मगरमच्छ ने जामुन को खाकर अपनी भूख मिटाई। इसके बाद मगरमच्छ और बंदर की दोस्ती हो गई। रोज मगरमच्छ नदी के किनारे आता और दोनों घंटों बातें करते रहते। एक दिन बंदर ने कहा,
ये लो जामुन अपनी पत्नी को भी दे देना।
मगरमच्छ ने अपनी पत्नी को अपने दोस्त बंदर और उस जामुन के पेड़ के बारे में बताया। साथ ही बंदर के दिए हुए जामुन अपनी पत्नी को दिए। मगरमच्छ की पत्नी ने भी जामुन खाए और उसे जामुन बहुत मीठे लगे। तभी उसने सोचा,
कि जो बंदर रोज ऐसे मीठे मीठे जामुन खाता होगा, उसका दिल कितना मीठा होगा।
उसने तय किया कि वह बंदर का दिल जरूर खाएगी। फिर क्या था, उसने मगरमच्छ से कहा,
कि उसको बंदर का दिल खाना है। जब तक वह बंदर का दिल नहीं खाएगी, तब तक कुछ भी नहीं खाएगी।
मगरमच्छ ने कहा,
ठीक है, पर मैं बंदर को यहाँ तक लाऊंगा कैसे?
मगरमच्छ की पत्नी ने उसे एक योजना बताई। इसके बाद मगरमच्छ निकल पड़ा बंदर को लाने के लिए। मगरमच्छ नदी के पास पहुंचा और उसने बंदर से कहा,
मित्र, आज तुम्हें मेरी पत्नी ने घर पे बुलाया है। उसने तुम्हारे दिए हुए मीठे मीठे जामुन खाए और अब तुमसे मिलना चाहती है। हमारे घर में तुम्हारी दावत है।
बंदर ने कहा,
मैं आज तुम्हारे घर ज़रूर चलूँगा, पर मुझे तैरना नहीं आता।
मगरमच्छ ने बोला,
अरे तुम मेरे पीठ पे बैठ जाना, तुम्हें तैरने की क्या ज़रूरत है?
बंदर ने पेड़ से छलांग लगाई और सीधे मगरमच्छ की पीठ पर बैठ गया।
और कहा
चलो। जैसे ही वह नदी के बीच पहुंचे, मगरमच्छ ने कहा,
दोस्त मुझे माफ कर देना।
बंदर ने पूछा,
कि तुमने ऐसा क्या किया है कि तुम माफी मांग रहे हो?
मगरमच्छ ने बताया।
मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है। उसे लगता है कि तुम रोज मीठे मीठे जामुन खाते हो तो तुम्हारा दिल कितना मीठा होगा।
इस पर बंदर बहुत डर गया, पर उसने हिम्मत नहीं हारी और बुद्धि का सहारा लिया। बंदर जोर जोर से हंसने लगा और बोला,
बस इतनी सी बात है मेरे दोस्त, मैं तो अपना दिल देने को तैयार हूँ, पर एक समस्या है।
मगरमच्छ ने पूछा,
कैसी समस्या?
बंदर ने कहा,
मैं तो अपना दिल पेड़ पर ही छोड़ आया हूँ। अगर तुम पहले मुझे बताते तो मैं उसे लेकर चलता।
फिर बंदर ने कहा,
कहा, अब फिर से वापस चलना होगा ताकि मैं उस पेड़ से दिल लेकर आऊं।
मगरमच्छ ने कहा,
ऐसी बात है तो मैं वापस चलता हूँ।
जैसे ही वह नदी के किनारे पहुंचे तो बंदर ने झट से छलांग लगाया और पेड़ पर जा बैठा। बंदर ने चैन की सांस ली और कुछ जामुन तोड़कर मगरमच्छ की ओर फेंका और बोला,
चले जा यहाँ से गद्दार दोस्त, तू दोस्त नहीं दुश्मन निकला। और एक बात, किसी भी बंदर का दिल उसके पास ही होता है, न कि किसी दूसरी जगह। इसलिए कहा गया है, दोस्ती करो सबसे मगर भरोसा मत करो।
फिर बंदर वहां से बिना कुछ कहे चला गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि बुरी से बुरी परिस्थिति में भी हमें घबराना नहीं चाहिए और हमेशा बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए। आप सबको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही प्रेरणादायक कहानियों के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में दो बिल्लियां रहती थीं। दोनों बहुत ही अच्छी दोस्त थी और दोनों आपस में बहुत प्यार से रहती थीं। दोनों की दोस्ती के सभी लोग उदाहरण देते थे। वो दोनों बहुत खुश थीं। उन्हें जो भी मिलता था उसे आपस में मिल बांट कर खाया करती थी। एक दिन दोनों दोपहर के वक्त खेल रही थी। खेलते खेलते दोनों को जोर की भूख लगी। वो भोजन की तलाश में निकल पड़ी। कुछ दूर जाने पर एक बिल्ली को एक स्वादिष्ट रोटी नजर आई। उसने झट से उस रोटी को उठा लिया और जैसे ही उसे खाने लगी तो दूसरी बिल्ली ने कहा,
अरे अरे ये क्या, तुम अकेले रोटी खाने लगी? मुझे भूल गई क्या? मैं तुम्हारी दोस्त हूँ और हम जो भी खाते हैं वो आपस में बांट कर ही खाते हैं।
पहली बिल्ली ने रोटी के दो टुकड़े किए और दूसरी बिल्ली की ओर एक टुकड़ा बढ़ा दिया। यह देख दूसरी बिल्ली फिर बोली,
ये क्या, तुमने मुझे छोटा टुकड़ा दिया, ये तो गलत है।
बस इसी बात पर दोनों का झगड़ा शुरू हो गया। झगड़ा इतना बढ़ गया कि सारे जानवर इकट्ठे हो गए। इतने में वहां एक बंदर आ गया। दोनों को झगड़ते देख वो बोला।
अरे बिल्ली रानी, क्यों झगड़ रही हो?
दोनों ने अपनी दुविधा बंदर को बताई तो बंदर ने कहा,
बस इतनी सी बात, मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ। मेरे पास एक तराजू है, उसमें मैं ये दोनों टुकड़े रखकर पता कर सकता हूँ कौन सा टुकड़ा बड़ा है और कौन सा छोटा। फिर हम दोनों टुकड़ों को बराबर कर लेंगे। बोलो, मंजूर है?
दोनों बिल्लियों को बंदर की बात जच गई और वो तैयार हो गई। बंदर पेड़ पर चढ़ा और तराजू ले आया। उसने दोनों टुकड़े एक एक पलड़े में रख दिए। तोलते समय उसने देखा कि एक पलड़ा भारी था तो वो बोला,
अरे यह टुकड़ा बड़ा है, चलो दोनों को बराबर कर दूं।
और यह कहते ही उसने बड़े टुकड़े से थोड़ा सा तोड़कर खा लिया। इस तरह से हर बार जो पलड़ा भारी होता उस वाली तरफ से उसने थोड़ी सी रोटी तोड़कर अपने मुंह में डालनी शुरू कर दी। दोनों बिल्लियां घबरा गईं। वो फिर भी चुपचाप बंदर के फैसले का इंतजार करती रहीं। लेकिन जब दोनों ने देखा कि टुकड़े बहुत छोटे होते जा रहे हैं तो वे बंदर से बोली।
आप चिंता ना करो, अब हम लोग अपने आप रोटी का बंटवारा कर लेंगे।
इस बात पर बंदर बोला।
जैसा आप दोनों को ठीक लगे, लेकिन मुझे भी अपनी मेहनत की मजदूरी तो मिलनी ही चाहिए ना।
इतना कहकर बंदर ने रोटी के बचे हुए दोनों टुकड़े भी मुंह में डाल लिए और बेचारी बिल्लियां वहां से खाली हाथ ही लौट गईं। दोनों बिल्लियों को अपनी गलती का एहसास हो चुका था और उन्हें समझ आ चुका था कि आपस की फूट बहुत बुरी होती है और इसका फायदा सभी लोग उठा सकते हैं। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि कभी भी लालच नहीं करना चाहिए और कभी भी आपस में झगड़कर रिश्तों में फूट नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम आपस में लड़ते हैं तो बाहरी व्यक्ति उसका फायदा उठा जाता है। इसलिए एकता की शक्ति को पहचानना चाहिए और मिलकर रहना चाहिए। आप सबको ये कहानी कैसे लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक बड़े से जंगल में एक बंदर और एक खरगोश बड़े प्यार से रहते थे। दोनों में इतनी अच्छी दोस्ती थी कि हमेशा एक साथ खेलते और अपना दुख सुख बांटते थे। एक दिन खेलते खेलते बंदर ने कहा,
मैं आज कोई नया खेल खेलते हैं।
खरगोश ने पूछा।
बताओ कौन सा खेल खेलने का मन है तुम्हारा?
बंदर बोला।
आज हम दोनों आंख मिचौली खेलेंगे।
खरगोश ने हंसते हुए कहा।
ठीक है, खेल लेते हैं, बड़ा मजा आएगा।
दोनों यह खेल शुरू करने ही वाले थे, तभी उन्होंने देखा कि जंगल के सारे पशु पक्षी इधर उधर भाग रहे हैं। बंदर ने फुर्ती दिखाते हुए पास भाग रही एक लोमड़ी से पूछा।
अरे ऐसा क्या हो गया, क्यों सब भाग रहे हो?
लोमड़ी ने जवाब दिया।
एक शिकारी जंगल में आया है, इसलिए हम सब अपनी जान बचाकर भाग रहे हैं। तुम भी जल्दी भागो वरना वो तुम्हें पकड़ लेगा।
इतना कहकर लोमड़ी तेजी से भाग भागने लगी। शिकारी की बात सुनते ही बंदर और खरगोश भी डर से भागने लगे। भागते भागते दोनों उस जंगल में काफी दूर निकल गए। तभी बंदर ने कहा।
मित्र खरगोश, सुबह से हम भाग रहे हैं, अब शाम हो चुकी है, चलो थोड़ा आराम कर लेते हैं, मैं थक गया हूँ।
खरगोश बोला।
हाँ, थकान ही नहीं प्यास भी बहुत लगी है, थोड़ा पानी पी लेते हैं फिर आराम करेंगे।
बंदर ने कहा।
प्यास तो मुझे भी लगी है, चलो पानी ढूंढते हैं।
दोनों साथ में पानी ढूंढने के लिए निकले। कुछ ही देर में उन्हें पानी का एक मटका मिला जिसमें बहुत कम पानी था। अब खरगोश और बंदर दोनों के मन में हुआ कि अगर इस पानी को मैं पी लूंगा तो मेरा दोस्त प्यासा रह जाएगा। अब खरगोश कहने लगा।
तुम पानी पी लो, मुझे ज्यादा प्यास नहीं लगी है। तुमने उछल कूद बहुत की है इसलिए तुम्हें ज्यादा प्यास लगी होगी।
फिर बंदर बोला।
मित्र, मुझे प्यास नहीं लगी है, तुम पानी पी लो, मुझे पता है तुमको बहुत प्यास लगी है।
दोनों इसी तरह बार बार एक दूसरे को पानी पीने के लिए कह रहे थे। पास से ही गुजर रहे हाथी ने थोड़ी देर के लिए रुका और उनकी बात सुनने लगा। कुछ देर के बाद हाथी ने हंसते हुए कहा।
तुम दोनों पानी क्यों नहीं पी रहे हो?
खरगोश ने कहा।
देखो ना हाथी भाई, मेरे दोस्त को प्यास लगी है लेकिन वो पानी नहीं पी रहा है।
बंदर बोला।
नहीं नहीं भाई, खरगोश झूठ बोल रहा है, मुझे प्यास नहीं लगी है, इसको प्यास लगी है लेकिन यह पानी मुझे पिलाने की जिद कर रहा है।
हाथी यह दृश्य देखकर बोलने लगा।
तुम दोनों की दोस्ती बहुत गहरी है, हर किसी के लिए यह एक मिसाल है। तुम दोनों ही इस पानी को क्यों नहीं पी लेते हो? इस पानी को आधा आधा करके तुम दोनों पी सकते हो।
खरगोश और बंदर दोनों को हाथी का सुझाव अच्छा लगा। उन्होंने आधा आधा करके पानी पी लिया और फिर थकान मिटाने के लिए आराम करने लगे। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि सच्चे दोस्त हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। सच्ची दोस्ती में स्वार्थ की कोई जगह नहीं होती। सुंदर वन में ठंडक दस्तक दे रही थी। सभी जानवर आने वाले कठिन समय के लिए तैयारी में लगे हुए थे।
सुगरी चिड़िया भी उनमें से एक थी। हर साल की तरह ही उसने अपने लिए सुंदर घोंसला तैयार किया था। उसने अचानक होने वाली बारिश और ठंड से बचने के लिए अपने घोंसले को घास फूस से चारों तरफ से ढक दिया था। सब कुछ ठीक चल रहा था कि अचानक से बिजली कड़कने लगी और देखते ही देखते घनघोर वर्षा होने लगी। बेमौसम आई बरसात से ठंड भी बढ़ गई। सभी जानवर अपने घरों की तरफ भागने लगे। सुगरी चिड़िया भी तेजी दिखाते हुए अपने घोंसले की तरफ वापस आ गई। अभी कुछ वक्त ही बीता था कि एक बंदर खुद को बचाने के लिए पेड़ के नीचे आ पहुंचा। सुगरी ने उसे देख देखा और कहा,
तुम इतने होशियार बने फिरते हो तो तुमने ठंड और बारिश से बचने के लिए घर क्यों नहीं बनाया?
यह सुनकर बंदर को गुस्सा आ गया, लेकिन वो चुपचाप बैठा रहा और पेड़ की आड़ में खुद को बचाने का प्रयास करता रहा। थोड़ी देर शांत रहने के बाद सुगरी फिर बोली।
तुमने पूरी गर्मी आलस्य में इधर उधर बिता दी, अच्छा होता अपने लिए एक घर बना लेता।
यह सुनकर बंदर ने कहा,
तुम अपने मतलब से मतलब रखो, मेरी चिंता छोड़ दो।
बंदर का गुस्सा देख सुगरी शांत हो गई। बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी और हवाएं भी तेज चल रही थी। बेचारा बंदर ठंड से कांप रहा था और उसने आपको ढकने की पूरी कोशिश कर कर रहा था, पर सुगरी ने तो मानो उससे छेड़ने की कसम खा रखी हो। वह फिर बोली।
काश तुमने थोड़ी अकल दिखाई होती तो आज इस हालत में नहीं होते।
सुगरी ने अपनी बात खत्म भी नहीं की थी कि बंदर बौखलाते हुए बोला।
एकदम चुप, अपना ये बार बार फुसफुसाना बंद करो, ये ज्ञान की बात बंद करो और पंडित बनने की कोशिश मत करो।
सुगरी चुप हो गई। अब तक काफी पानी गिर चुका था और बंदर भी भीग चुका था। ठंड के मारे वो कांप रहा था। इतनी में सुगरी से रहा नहीं गया, वो फिर बोली।
कम से कम अपना घर बनाना सीख लेना।
इतना सुनते ही बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ने लगा। बोला,
भले मैं घर बनाना नहीं जानता, लेकिन मुझे तोड़ना अच्छे से आता है।
और यह कहते ही उसने सुगरी का घोंसला तहस नहस कर दिया। अब सुगरी भी बंदर की तरह बेघर हो गई थी और बुरी तरह कांप रही थी। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से आपको क्या सीख मिली मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही प्रेरणादायक और रोचक कहानियों के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। Please like, share and subscribe my channel. Bye bye, thank you.